हेलो स्टूडेंट्स, तो हम लोग पिछले क्लास में amorphous solid और crystalline solid में डिफरेंस देखे थे कि amorphous solid क्या होता है और crystalline solid क्या होता है, इसके बारे में हमने डिस्कस किया था। amorphous solid को हम लोग बोले थे कि वो स्यूडो सॉलिड है या फॉल्स सॉलिड है, जबकि crystalline solid जो हमारा है वो हमारा क्या था, वो हमारा ट्रू सॉलिड था। ठीक है, इनके बारे में हमने बड़ा डिटेल में पिछले क्लास में डिस्कस किया था। हम लोग वहाँ पे बताए थे कि उनके एग्जाम्पल्स के बारे में बेसिकली डिस्कस कर रहे थे। हमने कहा था amorphous solid जो हमारे हैं उनका कुछ एग्जाम्पल देखे थे, जैसे प्लास्टिक था, जैसे हमारे वुड थे, जैसे हमारा ग्लास था, ये सारे एग्जाम्पल्स हमने प्रोवाइड किया था। तो यहाँ पे एक सिंपल बात अगर समझो, इनमें एग्जाम्पल्स कहने का मतलब हमने पिछले क्लास में सोचने के लिए बोला था तुमको कि ग्लास amorphous solid क्यों है। ठीक है, तो एक्चुअल में amorphous solid का मतलब क्या हुआ, तो amorphous solid हमारे कौन होते हैं, तो amorphous solid हमने कहा था कि जिनके पास क्या हो, जो बहुत सारे प्रॉपर्टी जैसे हमने डिस्कस किया था। यहाँ पे अगर हम क्वेश्चन समझें कि why glass is treated as amorphous solid और सुपर कूल्ड लिक्विड, तो देखो ग्लास जब इस, इस चीज़ को एक एग्जांपल से पहले समझो। जैसे हम अपने घर में, घर में अगर विंडो है या डोर्स हैं, उसमें अगर ग्लास लगा होता है तो ग्लास अगर लॉन्ग टाइम के लिए छोड़ दिया जाए तो क्या होता है कि उसके जो ऊपर वाले पोर्शन होते हैं वो थिन होते चले जाते हैं और नीचे वाला जो पार्ट है वो थिक होता चला जाता है, और एक समय आता है कि वो जाके वो टूट जाता है। मतलब ग्लास अगर किसी घर में लगा हुआ है तो ग्लास 10 साल 20 साल 25 साल के बाद वो खुद ब खुद टूट जाता है, कोई तोड़े नहीं भी तो अभी वो टूट जाता है। इसका मतलब क्या हुआ कि ऊपर का पोर्शन थिन हो गया और नीचे का पोर्शन क्या हो गया, थिक हो गया due to centre of gravity. So it's it means that कि ग्लास पार्टिकल्स के पास फ्लोइंग टेंडेंसी है। क्या है? Flowing tendency. और इस फ्लोइंग टेंडेंसी के होने के कारण से क्या हुआ, नीचे का थिक हो गया और ऊपर वाला पोर्शन जो है वो, वो थिन रह गया। तो क्योंकि ग्लास पार्टिकल के पास फ्लोइंग टेंडेंसी है और हम जानते हैं कि अगर सॉलिड है तो उसके पार्टिकल्स के पास, पास क्या होना चाहिए, फ्लोइंग टेंडेंसी नहीं होनी चाहिए। So that's why glass is treated as amorphous solid. Clear है बात? तो एक, एक, एक लाइन में अगर हमको एक्सप्लेन करना हो तो हम क्या बोलेंगे कि since glass particles having flowing tendency under centre of gravity, that's why they are treated as amorphous solid. क्योंकि अगर crystalline solid है तो उसके पार्टिकल्स फ्लो नहीं करते। बात समझ में आ गया? तो ग्लास क्यों amorphous solid है ये बात सबको क्लियर हो गया। अब एक बात और समझो, हम पहचानेंगे कैसे कि ये amorphous सॉलिड है और ये crystalline solid है, तो ये थोड़ा सा टफ है, लेकिन हम ऐसे कुछ, अ, मेमोराइज करने के लिए हमने कुछ कॉमन एग्जांपल तो दे ही दिया। इसमें एक याद रखोगे कि जनरली, जनरली जो हमारे पॉलीमर्स होते हैं, पॉलीमर्स एक नाम अगर किसी, किसी कोई भी अगर हमारे पास दिया हुआ है कंपाउंड, उसमें एक पॉली वर्ड यूज हो जाए, पॉली वर्ड अगर ऐड हो जाए तो हम समझेंगे कि वो हमारे amorphous सॉलिड है। जैसे पॉलीथीन, समझ में आ रही बात, कौन सा पॉलीथीन, पॉलीविनाइल क्लोराइड, समझ में आ रही बात, पॉली एक्राइलोनाइट्राइल, ये सारे, सारे टर्म्स जो हैं जहां पे भी पॉलीवर्ड लग गया, मतलब अगर वो पॉलीमर्स हैं तो डेफिनेटली जितने भी पॉलीमर्स होते हैं they are treated as amorphous solid. Clear है बात, क्या कहेंगे उसको, वो amorphous सॉलिड होंगे। तो इस बात को याद रखने के लिए हम दिमाग में रखेंगे कोई भी, कोई भी पॉलिस्टर, पॉलीथीन, कुछ भी अगर हमारे पास अगर कहीं भी पॉलीवर्ड लग जाए तो हम समझ जाएंगे कि वो हमारे क्या है, वो हमारे amorphous सॉलिड है। बात सबको समझ में आ गया, क्लियर है बात। तो ये हम लोग डिस्कस कर रहे थे amorphous सॉलिड और crystalline solid के एग्जाम्पल्स को थोड़ा सा हमने समझाया तुमको। अब बात हम लोग आगे बढ़ते हैं, गौर करो। हमने कहा था कि सॉलिड का जो फॉर्मेशन है वो होता कैसे है। तो सॉलिड का फॉर्मेशन याद होगा, पिछले क्लास में बोले थे कि क्या होता है, कूलिंग करते हैं। तो रेट ऑफ कूलिंग होने के कारण से जैसे हम कूल करते हैं, कॉम्प्रेस करते हैं, इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन बढ़ता है और सॉलिड का फॉर्मेशन होता है। तो कहता है जो इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है तो उनका नेचर कैसा है। अगर इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन, जो मॉलिक्यूल्स के बीच में अट्रैक्शन लग रहा है, उनका नेचर कैसा है, उसके अनुसार से हमारे सॉलिड भी अलग-अलग हो जाएंगे। crystalline solid जो है वो अलग हो जाएंगे। बात समझ में आ रहा है। हम लोग crystalline solid के बारे में इस चैप्टर में पढ़ने वाले हैं, तो हम लोग वहां से अब आगे बढ़ रहे हैं। सो हमने कहा कि जो इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है वो मेजर ड्राइविंग फोर्स है किसके लिए, किसके लिए, crystalline solid के फॉर्मेशन के लिए। तो इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन अगर चेंज होगा तो क्या होगा, तो उसके कारण से उनके, उनके जो मॉलिक्यूलर अरेंजमेंट है वो डिफर कर जाएंगे। और अगर मॉलिक्यूलर अरेंजमेंट डिफर हो जाएगा तो हमारे सॉलिड्स जो होंगे crystalline solid अलग-अलग तरह के अपीयर होंगे। So it means that on the behalf of different kind of force of attraction crystalline solids को हम लोग चार डिफरेंट कैटेगरी में क्लासिफाई करने वाले हैं। क्लियर है बात। तो हम अब बात करने वाले हैं किसका, Classification of crystalline solid. मतलब अब हम बात करेंगे Classification of crystalline solid. हमारे crystalline solid कितने तरह के होंगे। तो बात आता है On the basis of, on the basis of different kind of, different kind of force of attraction, different kind of force of attraction. कैसा फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है? Crystalline solid जो होते हैं हमारे, crystalline solids are of four kind, solids are of four kind. ये हमारे जो होंगे वो चार तरह के होंगे। कौन कौन? सो देखो, ये हमारे होंगे आयनिक सॉलिड, आयनिक सॉलिड। ये हमारे होंगे कौन से? तो यहाँ से कोवैलेंट सॉलिड जो हम लोग समझेंगे one by one, covalent solid. इसके बाद हमारे पास होगा तीसरा मेटेलिक सॉलिड, मेटेलिक सॉलिड, और चौथा हमारे पास होगा मोलिकुलर सॉलिड। ये किसके अनुसार से हो गया? किसके अनुसार से? फोर्स ऑफ अट्रैक्शन कैसा है, पार्टिकल के बीच में अट्रैक्शन कैसा है, उसके अनुसार से हमारे सॉलिड्स चार तरह के हो गए, ionic solid, covalent solid, metallic solid and molecular solid. सबको बात समझ में आ रहा है? तो देखो हम थोड़ा वन बाय वन डिस्कस करें, ये सब नाम तुम समझो, आयनिक सॉलिड, कोवैलेंट सॉलिड। हम लोग याद करो केमिकल बॉन्डिंग पढ़े थे तो हमने पढ़ा था पूरे केमिकल बॉन्ड को हम दो कैटेगरी में क्लासिफाई करते हैं, strong bond and weak bond, strong bond and weak bond. Strong bond तीन तरह का होता था, आयनिक बॉन्ड, कोवैलेंट बॉन्ड और coordinate bond. Coordinate bond special kind of covalent bond ही है, तो हम कह सकते हैं कि हमारे स्ट्रॉन्ग बॉन्ड दो हो गए, आयनिक बॉन्ड और कोवैलेंट बॉन्ड। क्लियर है बात? और दूसरा था हमारा वीक बॉन्ड। वीक बॉन्ड हमने देखा था तीन तरह का था, कौन कौन? तो हमने देखा था van der Waals force, hydrogen bond and London force. बहुत सारे बुक्स में या लंदन फोर्स हाइड्रोजन बॉन्ड को वैंडरवाल फोर्स के अंदर ही डाल के रखता है, हमने अलग कर दिया। तो ये हो गया वैंडरवाल फोर्स, हमारे हो गए लंदन फोर्स, हमारे हो गए हाइड्रोजन बॉन्ड, ये हो गए वीक बॉन्ड्स। क्लियर है बात? तो कहने का मतलब हुआ कि बॉन्ड्स, बॉन्ड्स का मतलब क्या, वही अट्रैक्शन, इंटर जो पार्टिकल के बीच का अट्रैक्शन है, तो अट्रैक्शन कैसा है उसके अनुसार से हमारे सॉलिड चार तरह के हो गए। तो हम इन सॉलिड्स के बारे में वन बाय वन डिस्कस करते हैं। तो पहला सॉलिड हमारा कौन सा है? आयनिक सॉलिड। तो चलो हम आयनिक सॉलिड के बारे में बात करें। कहता है सबसे पहला बात, आयनिक सॉलिड नाम ही बता रहा है, यहां जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होगा वो आयनिक बॉन्ड होगा, नाम से ही समझना है। आयनिक, आयनिक सॉलिड, यहां जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होगा इसमें, तो ये जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन तुम्हारा है, ये फोर्स ऑफ अट्रैक्शन हमारा कौन होगा? आयनिक बॉन्ड होगा।
और याद होगा तुम लोग जानते हो आयनिक बॉन्ड का एग्जिस्टेंस कैसे, ये बनता कैसे है, कंप्लीट ट्रांसफर से बनता है। ये फॉर्म होता है किसके कारण से, तो formed due to, formed due to complete transfer of electron, complete transfer of electron between, between किसके बीच में, तो मेटल एंड नॉन मेटल। ये जो हम कहेंगे between of transfer of electron between, between metal and non metal. Metal और नॉन मेटल के बीच में जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होगा, मतलब जो कंप्लीट ट्रांसफर होगा इलेक्ट्रॉन का, उसके कारण से जो बॉन्ड बनेगा उसी को हम लोग क्या बोलेंगे, आयनिक बॉन्ड बोलेंगे। और आयनिक बॉन्ड से जो सॉलिड बनेगा वो होगा आयनिक सॉलिड। कहने का मतलब हुआ आयन, तो ये मतलब मेटल इलेक्ट्रॉन छोड़ा तो उस पर आ गया पॉजिटिव चार्ज, और नॉन मेटल इलेक्ट्रॉन गेन किया तो उस पर हो गया माइनस चार्ज, मतलब ये छोड़ा मान लो, ये इलेक्ट्रॉन गेन किया। तो कटायन और एनायन, कटायन और एनायन के बीच में जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन एग्जिस्ट करेगा उसी फोर्स ऑफ अट्रैक्शन को हम लोग क्या बोलेंगे, आयनिक बॉन्ड बोलेंगे। मतलब इंटरमोलिकुलर, सिंपल याद रखना है, अगर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन कटायन और एनायन के बीच में एग्जिस्ट कर रहा है, कटायन और एनायन के बीच में एग्जिस्ट कर रहा है, तो force of attraction ionic bond होगा। क्या होगा, आयनिक बॉन्ड होगा। और उसके कारण से जो सॉलिड का फॉर्मेशन होगा वो हमारे कौन होंगे, वो हमारे आयनिक सॉलिड होंगे। जैसे एग्जाम्पल के लिए तुम ले सकते हो, जैसे हमारा हो गया कौन सा, NaCl हो गया, KCl हो गया, ZnCl2 हो गया, ईटीसी, जितने भी आयनिक सॉलिड्स होंगे। बात सबको समझ में आ गया। ये मतलब, मतलब सीधा ऐसे याद रखना, जैसे Na plus Cl minus, simple example देखो, तो कटायन एनायन जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन लगा वो कौन हो गया, वो हमारा कौन सा है, आयनिक बॉन्ड। और आयनिक बॉन्ड से जो सॉलिड बना वो सॉलिड हमारा कौन होगा, आयनिक सॉलिड होगा। ये बात सबको समझ में आ गया, क्लियर है बात। देखो अब बात आता है हमारे पास कि ये जो हमारे आयनिक सॉलिड्स हैं, आयनिक सॉलिड में कटायन और एनायन के बीच में जो फोर्स लगा वो तो हमारा कौन था, वो हमारा आयनिक सॉलिड था। उसमें अब कटायन एनायन, जैसे हम जानते हैं आयनिक सॉलिड्स जो हमारे होते हैं वो हार्ड होते हैं, ब्रिटल होते हैं, उनकी मेल्टिंग और बॉइलिंग पॉइंट क्या होती है, हाई होती है, और वो ऑलमोस्ट इंसुलेटर होते हैं सॉलिड फेज में। तो एक थोड़ा करैक्टरिस्टिक्स केवल ऐड कर दें तो आयनिक सॉलिड्स जो होते हैं, आयनिक सॉलिड्स, आयनिक सॉलिड्स जो हमारे हैं ये आर हार्ड एंड ब्रिटल। क्योंकि ब्रिटल क्यों, हार्ड तो समझ रहे हैं कठोर, और ब्रिटल का मतलब क्या हुआ, टूट जाना। तो स्वाभाविक है इतना strong intermolecular force of attraction होता है कि वो क्या होते हैं, वो जैसे ही अगर हैमर करेंगे स्ट्रेच स्ट्रेन करने की टेंडेंसी नहीं होगी, वो टूट जाते हैं, ठीक है।
उसके साथ साथ ये हमारे जो है आयनिक सॉलिड्स जो हम, हम और बात करें तो हमने अभी बोला इनकी मेल्टिंग और बॉइलिंग पॉइंट क्या होती है। Melting and boiling point, high melting and boiling point, high melting and boiling point, boiling point. ये ऑलमोस्ट, ऑलमोस्ट इंसुलेटर होते हैं, ऑलमोस्ट इंसुलेटर, या कह सकते हो कि बैड कंडक्टर बेटर होगा। क्या कहें तो bad conductor of electricity, conductor of electricity in solid phase, solid phase, while good conductor of electricity, while good conductor of electricity in fuse और molten state, molten state. Clear है? तो एक एक लाइन में कह सकते हो क्रिस्टल, ये crystalline solid जो हमारा था वो चार तरह का हो गया, आयनिक, कोवैलेंट, मॉलिक्यूलर और metallic. Ionic solid, force of attraction ionic bond, ionic bond मतलब कटायन और एनायन के बीच में लगना चाहिए। क्लियर है? और मतलब ये इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है, इसके कारण से पार्टिकल टाइटली बन जाएंगे, इस कारण से ये हार्ड और ब्रिटल होंगे, इनकी मेल्टिंग और बॉइलिंग पॉइंट हाई होगी। ये बैड कंडक्ट, अब टाइटली बंधा हुआ है, जानते हैं करंट का फ्लो दो ही कारण से हो सकता है। किसके कारण से? तो या तो, या तो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन के होने के कारण से और या तो आयंस के कारण से। तो यहाँ पे क्या है, ना तो इसके पास आयनिक सॉलिड के पास ना तो फ्री इलेक्ट्रॉन्स हैं और ना ही इनके आयंस फ्री हैं Solid State में, क्योंकि बंध गए। लेकिन यही अगर मोल्टन स्टेट में चले गए या, या फ्यूज स्टेट और मोल्टन स्टेट या एक्वस स्टेट पानी में डाल दिए, तो ये एक्वस स्टेट, ये फ्यूज और molten state and aqueous state, मतलब पानी में सॉल्यूशन फेज कह सकते हो, सॉल्यूशन फेज, सॉल्यूशन फेज में। तो इसमें क्या हो गया कि पानी में डाल देंगे तो क्या होगा, आयंस में ब्रेक कर जाएंगे, या मोल्टन स्टेट में आयंस में ब्रेक कर, एंड आयंस फ्री हो गए तो ions are good conductor of electricity. ये बात समझ में आए? कुछ एग्जांपल्स ले लो तो ये हमारे कौन हो गए, तो ये हमारा हो गया NaCl हो गया, KCl हो गया, MgCl2 हो गया, ईटीसी। ये सारे हमारे कौन है, आयनिक सॉलिड है। पहला सॉलिड क्लियर हो गया सबको। चलो अब दूसरा सॉलिड हमारे पास आता है। दूसरा Crystalline solid कौन था, ये फोर्स ऑफ अट्रैक्शन के अनुसार से हम लोग बात कर रहे हैं। दूसरा हमारा है कोवैलेंट सॉलिड। तो नाम ही बता रहा है कोवैलेंट, नाम ही तुमको बताएगा आयनिक तो आयनिक बॉन्ड, कोवैलेंट तो कोवैलेंट बॉन्ड। ये यहाँ पे जो है इसमें फोर्स ऑफ अट्रैक्शन जो लगने वाला है, ये फोर्स ऑफ अट्रैक्शन हमारा कौन सा है, तो ये फोर्स ऑफ अट्रैक्शन हमारा कोवैलेंट बॉन्ड है। कौन सा है, कोवैलेंट बॉन्ड। और हम जानते हैं कोवैलेंट बॉन्ड किसके बीच में लगता है, नॉन मेटल नॉन मेटल के बीच में लगता है। किसके कारण से लगता है, तो ये इक्वल शेयरिंग से इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम्स के बीच में लगता है। और ये लगने का कारण क्या होता है, तो ये इक्वल शेयरिंग से बनते हैं। मतलब हम कह सकते हैं formed due to, formed due to equal sharing of electron, Equal sharing of electron, electrons between two atom, between two non metals, हम डायरेक्ट लिख सकते हैं नॉन मेटल्स, या हम कह सकते हैं इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम। दो इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम्स के बीच में जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन लगेगा वो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन हमारा कौन है, कोवैलेंट बॉन्ड है, और उससे जो सॉलिड बना वो हमारा कौन है, कोवैलेंट सॉलिड होगा। ये बात सबको समझ में आ-, तो ये बॉन्ड्स की बात है, ज़्यादा इसमें कुछ दिमाग लगाने की जरूरत नहीं है। ये फोर्स ऑफ अट्रैक्शन स्वाभाविक है, इक्वल शेयरिंग से single bond, double bond, triple bonds बनते हैं। तो जितने भी नॉन मेटल के सॉलिड्स हैं, सारे नॉन मेटल के सॉलिड्स हमारे जो हैं वो हमारे कौन होंगे, वो हमारे कोवैलेंट सॉलिड्स होंगे। क्लियर है? स्वाभाविक है, अगर ये पार्टिकल्स बंध जाएंगे, इनके बीच में कोवैलेंट बॉन्ड जो है वो बॉन्ड इनके बीच में अगर रहेगा तो उसके कारण से ये क्या हो जाएंगे, बहुत ही हार्ड हो जाएंगे। क्या हो जाएंगे, बहुत ही हार्ड होंगे। मतलब ये हार्डेस्ट, हार्डेस्ट कह सकते हैं आउट ऑफ फोर सॉलिड्स सबसे हार्डेस्ट सॉलिड कौन होगा, कोवैलेंट सॉलिड होगा। तो ये हमारे, ये जो है कोवैलेंट बॉन्ड शेयरिंग के कारण से, ये शेयरिंग के कारण से ऑर्डर्ड बॉन्ड हो गए, और ऑर्डर्ड बॉन्ड होने के कारण से ये जो होंगे ये बहुत ही हार्ड होंगे। मतलब covalent solids are very hard, covalent solids are very hard, बहुत ही हार्ड होते हैं, हार्ड। और हार्ड हो गए तो स्वाभाविक है मेल्टिंग और बॉइलिंग पॉइंट भी ज़्यादा होगी। Very high melting and boiling point, very high melting and boiling point, melting और बॉइलिंग पॉइंट जो होगी इनकी बहुत ही ज़्यादा हो जाएगी। क्लियर है बात? और यहाँ पे आता है बॉन्ड। तो देखो अब यहाँ तो शेयरिंग, इलेक्ट्रॉन शेयरिंग में चला गया तो इलेक्ट्रॉन फ्री बचा नहीं, और दूसरा यहाँ आयन का कोई कॉन्सेप्ट नहीं है, तो ना तो आयन फ्री है यहाँ पे और ना ही यहाँ पे इलेक्ट्रॉन फ्री है। सो इस कारण से ये क्या होंगे, ये ऑलमोस्ट इंसुलेटर होंगे। क्या होंगे, या बैड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी होंगे। मतलब ये हमारे होंगे ऑलमोस्ट इंसुलेटर कहो या कहेंगे bad conductor of electricity, bad conductor of electricity. ठीक है, हाँ, ये यहाँ पे एग्जाम्पल किसको छोड़ के, ग्रेफाइट को छोड़ के। ग्रेफाइट, ग्रेफाइट कार्बन का हम जानते हैं दो एलोट्रॉप्स है, कौन सा है, तो डायमंड है, डायमंड है और कौन है, तो डायमंड के साथ साथ ग्रेफाइट हो गए। तो diamond bad conductor of electricity है, लेकिन ग्रेफाइट जो है वो हमारा क्या होता है, गुड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी है। ये हमने ऑलरेडी केमिकल बॉन्डिंग में बता रखा था। हाइब्रिडाइजेशन का केस होता है sp3, डायमंड sp3 होता है, और जो हमारे जो ग्रेफाइट है वो sp2 हाइब्रिडाइजेशन शो करते हैं, और उसके कारण से उसका एक इलेक्ट्रॉन फ्री हो जाता है लेयर चेंज होने से, और फ्री इलेक्ट्रॉन्स होने के कारण से वो इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट करने लगता है। ये हमने डिस्कस किया हुआ है पहले। तो हम सिंपल याद रखें इसके कुछ एग्जाम्पल्स इसका भी अगर हम देख लें तो इसका एग्जाम्पल्स हमारे पास जो होगा, अभी हमने जो बोला डायमंड हो गए, डायमंड हो गया, ग्रेफाइट हो गए, ग्रेफाइट हो गया, ये हमारे क्वार्ट्ज हो गए, ये सारे के सारे मतलब सिलिका जो हम लोग कह सकते हैं सिलिका, ये सारे के सारे हमारे क्या है, कोवैलेंट सॉलिड है। बात समझ में आ गया? तो दो बात क्लियर हो गया, आयनिक सॉलिड क्लियर हो गया और कोवैलेंट सॉलिड क्लियर हो गया। ये कार्बोरेंडम, और एग्जांपल एक और हम लिख देते हैं कार्बोरेंडम, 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 ये हमारे जो हो गए, ये एसआईसी, ये एसआईसी बोलते हैं, ये सबसे हार्डेस्ट, हार्डेस्ट सॉलिड नोन है। ऐसा बोलते हैं कि हमारा एसआईसी जो है ये कार्बोरेंडम है, ये हार्डेस्ट, अ, कोवैलेंट सॉलिड जो कि नोन है अभी तक, ऐसा माना जाता है। क्लियर है बात सबको? तो अब हमारे पास तीसरा सॉलिड, तीसरा Crystalline solid आता है, कौन सा? वो है हमारे पास मेटेलिक सॉलिड। तो गौर करो, हमारे पास अगला सॉलिड आता है तीसरा सॉलिड, यह है हमारे पास metallic solid. Metallic solid, metallic solid जो हमारा है, ये नाम ही बता रहा है मेटेलिक। तो ये जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है, यहाँ पे जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होगा, यहाँ पे भी फोर्स ऑफ अट्रैक्शन, देखो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन जो हमारा है, आयनिक सॉलिड भी इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स है और ये भी इलेक्ट्रोस्टैटिक, इसमें भी फोर्स ऑफ अट्रैक्शन जो होगा वो इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है। इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स ऑफ अट्रैक्शन मतलब nature of force of attraction पूछा जाए किसमें सेम है, तो Crystalline solid के दो एग्जाम्पल हो गए, आयनिक सॉलिड और मेटेलिक सॉलिड, दोनों का फोर्स ऑफ अट्रैक्शन सेम है क्योंकि दोनों इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स है, मतलब, मतलब दो चार्ज के बीच में लग रहा है। लेकिन अंतर क्या है, आयनिक सॉलिड में जो, जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन लगता है वो कटायन और एनायन के बीच में लगता है, जबकि यहां जो एग्जिस्ट करता है फोर्स ऑफ अट्रैक्शन, ये एग्जिस्ट करता है, एग्जिस्ट बिटवीन, इसका एग्जिस्टेंस जो है वो होता है किसके बीच में, तो ये metal ion and free electrons के बीच में, ये याद रखेंगे किसके बीच में, metal ion and free electrons के बीच में लगता है। सबको बात समझ में आ रहा है। सो मेटेलिक सॉलिड, सॉलिड का फॉर्मेशन जो होगा, वहां जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होगा वो कौन सा होगा, electrostatic force of attraction, just like ionic solid. लेकिन आयनिक सॉलिड में जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन था वो, वो कटायन और एनायन के बीच में लगता था, जबकि यहां जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होगा वो किसके बीच में होगा, तो ये होगा मेटल आयन, हम लिखते हैं एम प्लस एन कर देते हैं तुमको समझने के लिए, M plus N metal ion और कौन सा फ्री इलेक्ट्रॉन, मतलब ये इलेक्ट्रॉन्स है। तो मेटल आयन और फ्री इलेक्ट्रॉन के बीच में जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन लगेगा वो मेटेलिक बॉन्ड, और मेटेलिक बॉन्ड के कारण से जो सॉलिड का फॉर्मेशन होगा वो हमारा, वो हमारा जो होगा वो सॉलिड, वो हमारा सॉलिड जो होगा वो हमारा मेटेलिक सॉलिड होगा। मतलब यहाँ जो बॉन्ड हो गया वो हो गया metallic bond, force of attraction यहाँ पे मेटेलिक बॉन्ड। तो नाम ही से क्लियर हो रहा है कौन सा समझो simple, ionic solid, ionic solid में force of attraction ionic bond, covalent solid force of attraction covalent bond, metallic solid force of attraction metallic bond. Metallic bond किसके बीच में लगेगा बेटा? मेटल आयन और फ्री इलेक्ट्रॉन के बीच में। इसको एक्सप्लेन करने के लिए एक थ्योरी हमारे पास है, सी इलेक्ट्रॉन थ्योरी। कौन सा? ये इनके बॉन्ड के एग्जिस्टेंस को एक्सप्लेन करने के लिए हम लोग के पास एक है सी इलेक्ट्रॉन थ्योरी है। थ्योरी ये बताता है, मेटेलिक बॉन्ड का एक्सप्लेनेशन देता है, ये बताता है, ये बोलता है सी इलेक्ट्रॉन। तो एकरा में दिमाग नहीं लगाना है, सिंपल सिंपल समझ सकता है तो लोग तेज है। ये सी इलेक्ट्रॉन थ्योरी, इसको ऐसे समझेगा कि मेटल के पास क्या होता है, फ्री इलेक्ट्रॉन्स। तो मेटल आयन के, मेटल के पास फ्री इलेक्ट्रॉन्स है तो ढेर सारे इलेक्ट्रॉन्स होंगे और उसमें, उसमें मेटल आयंस होगा, वो कहीं कहीं होगा। यही कहता है कि इन द सी, इस थ्योरी को हम ऐसे समझेंगे, ये थ्योरी बोलता है in the sea of electron metal ions are present, मतलब कहीं कहीं मेटल आयंस होंगे। मतलब ये बोलेगा in the sea of electron, in the sea of electron metal, sea of free electrons, of free electrons metal ions are present, electrons metal ions are present. Simple language में हम लोग कह दें कि ये कहने का मतलब यही हुआ। क्या इसका एक्सप्लेनेशन आएगा सो देखो, जैसे ये मेटल आयन, कोई भी मेटल के पास मेटल आयंस होंगे और इसके चारों तरफ कौन होंगे बेटा, फ्री इलेक्ट्रॉन्स होंगे। कौन होंगे? फ्री इलेक्ट्रॉन्स, चारों तरफ फ्री इलेक्ट्रॉन्स है। तो मेटल आयन और फ्री इलेक्ट्रॉन्स के बीच में क्या होगा, फोर्स ऑफ अट्रैक्शन लगेगा ही। ये देखो, ये अट्रैक्शन लग रहा है इनके बीच में, क्यों? तो इलेक्ट्रॉन, ये भी ion, positive charge negative charge, attraction कौन सा है, इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स है, ये भी इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स ही है। अंतर क्या है, यहाँ पे मेटल आयन और इलेक्ट्रॉन के बीच में लग रहा है और आयनिक सॉलिड में कटायन और एनायन के बीच में लगता है, यही बेसिक डिफरेंस है। तो ये है दिस थ्योरी इज कॉल्ड, यहाँ पे जो लगा ये इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स यहाँ भी लगा, this electrostatic force is called metallic, metallic force. और इसके कारण से जो सॉलिड बनेगा वो हमारे क्या होंगे, मेटेलिक सॉलिड होंगे। स्वाभाविक है यहाँ पे अगर हम जाएंगे तो कंपैरेटिवली अगर हम देखेंगे तो इनकी मेल, ये अब देखो ये किसके बीच में लाई किया, तो ये आयनिक सॉलिड और कोवैलेंट सॉलिड के बीच में होंगे। मतलब आयनिक सॉलिड हार्ड थे, हार्ड थे, कोवैलेंट सॉलिड वेरी हार्ड थे, तो ये कौन हो गया, इन दोनों के बीच में हो गया। मतलब कह सकते हो कि hard less than very hard, मतलब ये जो इनकी बात करेंगे तो ये हार्डर होगा, लेकिन हार्ड तो होगा लेकिन किससे कम होगा, तो इसका हार्डनेस जो होगा हम कह सकते हैं hardness, hardness lies between, between किसके बीच में, between ionic and covalent solid, ionic and covalent solid, ionic and covalent solid, मतलब दोनों के बीच का केस होगा। सेम चीज मेल्टिंग और बॉइलिंग पॉइंट भी सेम चीज होगा, उसमें सबसे ज्यादा था कोवैलेंट सॉलिड में और आयनिक में कम, तो आयनिक और इसके बीच में लाई करेगा को, कौन सा, ये हमारा मेटेलिक सॉलिड। तो हम कह सकते हैं melting point and boiling point, ये भी कहेंगे lies between, lies between, between को जनरली बी ऑब्लिक डब्ल्यू लिखते हैं, जानते ही हो तुम लोग। लाइज बिटवीन किसके बीच में, तो ये भी ionic and, and covalent solid दोनों के बीच में लाई करेगा। अच्छा एक बात और लास्ट पॉइंट, इसका अगर हम बात करेंगे इलेक्ट कंडक्टिविटी, तो स्वाभाविक है इसके पास फ्री इलेक्ट्रॉन्स है तो ये क्या होंगे, गुड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी होंगे, good conductor of electricity, good conductor of electricity, conductor of electricity, ये इलेक्ट्रिसिटी के गुड कंडक्टर होंगे। और लास्ट पॉइंट हमारे पास इनके एग्जाम्पल की बात कर लो तो इसका एग्जाम्पल जितना भी हमारा कौन सा है मेटल, जितना भी मेटल जैसे मैग्नीशियम हो गया, कैल्शियम हो गया, जिंक हो गया, एल्युमिनियम हो गया, ईटीसी, जितने भी हमारे जो हो गए ये सारे के सारे हमारे जितने भी मेटल्स हैं ये हमारे मेटेलिक सॉलिड होंगे। बात समझ में आ गया। तो तीन सॉलिड हमारा क्लियर हो गया, ionic solid, covalent solid, metallic solid, यहां तक सबको क्लियर है, गुड। अब आता है हमारे पास चौथा Crystalline solid, वो है हमारे पास मॉलिक्यूलर सॉलिड। अब ये जो मॉलिक्यूलर सॉलिड हमारा है, तो हमारा मॉलिक्यूलर सॉलिड जो है इसमें जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होगा, ये फोर्स ऑफ अट्रैक्शन हमारे कौन होंगे, तो ये फोर्स ऑफ अट्रैक्शन हमारे होते हैं वीक बॉन्ड। और वीक बॉन्ड्स जो होते हैं बेसिकली ये इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होते हैं। ये हम लोग केमिकल बॉन्डिंग में बड़ा डिटेल में डिस्कस किए हैं, इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन, क्योंकि लेकिन नए स्टूडेंट्स हैं उनके लिए भी हम एक्सप्लेन कर दें थोड़ा सा। इंटरमॉलिक्यूलर मतलब दो मॉलिक्यूल के बीच में फोर्स ऑफ अट्रैक्शन जो लगेगा वही हमारा वीक बॉन्ड है। मतलब ये दो मॉलिक्यूल के अभी तक जो भी बॉन्ड बना था आयनिक, कोवैलेंट, मेटेलिक, ये सब दो एटम्स के बीच में, दो पार्टिकल्स के बीच में लग रहे थे, दो एटम्स के बीच में। ये जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है ये किसके बीच में लग रहा है, दो अलग-अलग मॉलिक्यूल्स के बीच में लगेगा। अब मॉलिक्यूल के बीच में जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन लगेगा, तो ये जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है ये हमारे तीन तरह के होंगे। कौन-कौन होते हैं, तो ये हमारा होता है हाइड्रोजन बॉन्ड, ये होता है हमारा हाइड्रोजन बॉन्ड, ये हमारा होता है कौन सा, तो ये हमारा है van der Waals force, van der Waals force, और तीसरा हमारे पास होता है London force. London force, clear है बात? तो हम, हम इसमें वीक बॉन्ड्स जो है, वीक बॉन्ड तीन तरह के, इसके बारे में डिटेल स्टडी जब केमिकल बॉन्डिंग का लेक्चर हम लोग देंगे, वीडियो लेक्चर, उसमें भी तुमको मिल जाएगा। तो ये, और ऐसे क्लास में तो हम लोग इसको ऑलरेडी पढ़े हुए हैं, इलेवंथ का पार्ट है ये, लेकिन थोड़ा सा तुमको हम ब्रीफ कर दें कि इससे तुम इस चीज को समझ पाओ। Hydrogen bond, van der Waals force, London force. अच्छा देखो, अब ये भी फोर्स जो है, ये फोर्स तीन तरह का हो गया। तो जब force of attraction different kind का हो गया तो उसके कारण से बना हुआ सॉलिड भी क्या होगा, तीन तरह का होगा। बात सबको समझ में आ रहा है? इसका मतलब ये हो गया, हम यहां से ये जोड़ ले तो काइंड ऑफ मॉलिक्यूलर सॉलिड, तो मॉलिक्यूलर सॉलिड जो हमारे होंगे, मॉलिक्यूलर सॉलिड भी हमारे कितने तरह के होंगे, ये तीन तरह के हो जाएंगे, थ्री काइंड। सबको बात समझ में आ रहा है? ये तीन तरह के हो गए, कौन कौन? तो एक पहला बोलेंगे hydrogen bond crystal, hydrogen bond crystal, ये हो गया हाइड्रोजन बॉन्ड क्रिस्टल। स्वाभाविक है हाइड्रोजन बॉन्ड क्रिस्टल, तो इसका जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है, इसका फोर्स ऑफ अट्रैक्शन कौन होगा, तो इसका फोर्स ऑफ अट्रैक्शन हमारा कौन होगा, हाइड्रोजन बॉन्ड होगा। कौन होगा? हाइड्रोजन बॉन्ड होगा। बात समझ में आया? कौन हो गया? हाइड्रोजन बॉन्ड हो गया। तो हाइड्रोजन बॉन्ड, अच्छा हाइड्रोजन बॉन्ड हम लोग बताए हुए हैं, हम तुमको क्विकली उतने के लिए बता दें जितना तुमको समझ में आ जाए। हाइड्रोजन बॉन्ड जो है वो हाइड्रोजन और फोन के बीच में लगता है, मोबाइल फोन नहीं, याद रखेगा मोबाइल फोन से फोन याद रहेगा, phone, phone F O N phone, आजकल फोन ऐसे ही लिखा जाता है फोन। तो F O N fluorine oxygen nitrogen इनके और हाइड्रोजन के बीच में अगर कोई फोर्स ऑफ अट्रैक्शन लगता है तो उस हाइड-, उस बॉन्ड को हम हाइड्रोजन बॉन्ड बोलेंगे। जैसे, जैसे एच एफ, हाइड्रोजन और फ्लोरीन है, और ये एच एफ, हम एग्जाम्पल से कुछ एक्सप्लेनेशन तुमको दे दें। ये पहला हमारा सॉलिड था कौन सा, हाइड्रोजन बॉन्ड क्रिस्टल, हम साथ ही में एक्सप्लेन करते जा रहे हैं, तीन तरह का है ये। तो एच एफ जो हमारा है, H F, H F, fluorine और हाइड्रोजन में ज्यादा इलेक्ट्रोनिगेटिव कौन होता है, फ्लोरीन। तो फ्लोरीन खींचेगा तो इस पे निगेटिव चार्ज और इस पे पॉजिटिव चार्ज, ये खींचेगा इस पे निगेटिव चार्ज, इस पे पॉजिटिव चार्ज, और इस निगेटिव पॉजिटिव में जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन यहाँ पे लगेगा, ये फोर्स ऑफ अट्रैक्शन ही हमारा कौन है, हाइड्रोजन बॉन्ड है। तो यहाँ किसके बीच में लगा, हाइड्रोजन और फोन में से एक है, तो हाइड्रोजन और फोन में लगेगा उसको बोलेंगे हाइड्रोजन बॉन्ड बोलेंगे। और इससे जो तो एच एफ क्रिस्टल पूछा जाए, एच एफ क्रिस्टल जहां भी एच और फोन आ गया, फोन में से कोई एक आ गया, तो हम कहेंगे कि वो हमारे कैसे क्रिस्टल हैं, तो हाइड्रोजन बॉन्ड क्रिस्टल्स हैं। ठीक है, एग्जाम्पल, एक और एग्जाम्पल तुमको देख लो, जैसे एग्जाम्पल के लिए वाटर का ही बात कर लो, तो वाटर में क्या होगा, एच ओ एच, फिर हो गया एच ओ एच, ये खींचेगा इधर पे क्या हो गया, partial negative partial positive, oxygen ज्यादा इलेक्ट्रोनिगेटिव है, फिर वैसे ही ये ऑक्सीजन हाइड्रोजन में ज्यादा ऑक्सीजन है, खींचा निगेटिव पॉजिटिव, ये खींचेगा निगेटिव पॉजिटिव, इनके बीच में जो अट्रैक्शन लगा वो कौन सा अट्रैक्शन था, वो भी हाइड्रोजन बॉन्ड है। क्यों? क्योंकि ये किसके बीच में लगा, हाइड्रोजन, किसके बीच में लगा, हाइड्रोजन। दो अलग अलग मॉलिक्यूल, एक मॉलिक्यूल दूसरा मॉलिक्यूल, दो अलग अलग मॉलिक्यूल, और दोनों अलग अलग मॉलिक्यूल में एक मॉलिक्यूल का हाइड्रोजन और दूसरे मॉलिक्यूल का फोन में से कोई एक है, फोन में से एक है मतलब ऑक्सीजन फोन, इस वाले में एफ था और इस वाले में ओ है, तो एच और ओ के बीच में लगा, तो ये हाइड्रोजन बॉन्ड क्रिस्टल है। सबको बात समझ में आ गया। तो हाइड्रोजन बॉन्ड क्रिस्टल तो क्लियर हो गया। अब देखो अगला सॉलिड हमारे पास, दूसरा सॉलिड हमारा जो है वो है वैंडरवाल सॉलिड। कौन है? वैंडरवाल सॉलिड। हम उसको भी डिस्कस करेंगे। वैंडरवाल सॉलिड है, दूसरा हो गया वैंडरवाल सॉलिड। क्यों? इससे बना, और वैंडरवाल सॉलिड को ज्यादा वैंडरवाल फोर्स से बना, तो इसको हम लोग क्या बोलेंगे, तो इसको हम लोग बोलते हैं पोलर सॉलिड। क्या बोलेंगे? पोलर सॉलिड बोलेंगे। इसमें जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है, इसका जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है, इसका फोर्स ऑफ अट्रैक्शन जो होगा वो वैंडरवाल फोर्स है। तो ये सिंपल समझना है, ये बात को सिंपल दिमाग में रख लेना है क्या कि हाइड्रोजन बॉन्ड से जो बना वो hydrogen bond crystal, van der Waals force से जो बना वो, वो हमारा कौन होगा, वो पोलर सॉलिड होगा। और जो लंदन फोर्स से बनेगा उसको हम बोलते हैं नॉन पोलर सॉलिड, हम लोग आगे बता रहे हैं। तो यहाँ पे देखो हम क्यों यहाँ पे इस चीज को डिस्कस कर रहे हैं। देखो ये सिंपल अगर दो एटम अगर है, ये हम लोग जानते हैं केमिकल बॉन्ड, हम इसको लंबा नहीं करना चाह रहे हैं इस चैप्टर टॉपिक को, इस कारण हम लोग यहाँ फिनिश कर रहे हैं इस चीज को। जैसे दो एटम ए और बी है और इलेक्ट्रोनिगेटिविटी बी का अगर ए से ज्यादा है, मतलब ये हम लोग जानते हैं, तो जिसका इलेक्ट्रोनिगेटिविटी ज्यादा होगा वो इलेक्ट्रॉन को अपनी तरफ खींचेगा, तो खींचेगा तो बी खींचा, इस पे निगेटिव चार्ज, इस पे पॉजिटिव चार्ज। अब दो एटम ऐसे, दो मॉलिक्यूल ऐसा ऐसा है, ये खींचा निगेटिव पॉजिटिव, दिस चार्ज का डेवलपमेंट, इसको पोलैरिटी बोलते हैं। तो ये हो गया इधर पे चार्ज का डेवलपमेंट, वही बात। तो यहाँ निगेटिव और पॉजिटिव, निगेटिव पॉजिटिव के बीच में जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन लगा, तो दो मॉलिक्यूल के बीच में फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है, यही है हमारा मॉलिक्यूलर फोर्स। अब अगर ये वाला एटम हाइड्रोजन और फोन है, हम यहाँ पे इसी कारण इसको समझा दिए, हाइड्रोजन और फोन है, हाइड्रोजन और फोन है, तो वो हमारा कौन होगा, हाइड्रोजन और फोन है तो क्या होगा, हाइड्रोजन बॉन्ड होगा। और हाइड्रोजन बॉन्ड से जो क्रिस्टल बनेगा वो कौन होगा, हाइड्रोजन बॉन्ड क्रिस्टल होगा। क्लियर है, ये बात सबको समझ में आ गया। अच्छा, यही एग्जाम्पल इसी चीज का हम तुमको यहां दे, जैसे मान लो हमने लिखा एच सी एल, दोनों को थोड़ा समझो, एच सी एल, तो स्वाभाविक है जैसे फ्लोरीन ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव हाइड्रोजन से, वैसे ही क्लोरीन भी ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है किससे, हाइड्रोजन से। तो क्लोरीन खींचेगा तो खींचेगा तो इस पे निगेटिव चार्ज और इस पे क्या आएगा, पॉजिटिव चार्ज। फिर ये इधर से खींचेगा, इस पे निगेटिव चार्ज, इसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज। क्लियर है? यहां भी फोर्स ऑफ अट्रैक्शन लगा कि नहीं, समझ में आ रही बात? तो जैसे यहां फोर्स ऑफ अट्रैक्शन लगा वैसे ही फोर्स ऑफ अट्रैक्शन वहां भी लगा।
समझ में आ रही बात? तो दोनों में अंतर क्या है? दोनों में अंतर ये कि यहां हाइड्रोजन और फोन है। क्या है? हाइड्रोजन और फोन है, और यहां पे हाइड्रोजन तो है लेकिन फोन है नहीं है। तो हम एक लाइन में दिमाग में बैठा लेना है, इतना तो तुम लोग तेज है ही है। क्या बैठा लेगा कि हाइड्रोजन और फोन के बीच में लगेगा, किसके? हाइड्रोजन और फोन के बीच में लगेगा तो वो हाइड्रोजन बॉन्ड क्रिस्टल, और उसको छोड़ के कहीं भी लगेगा तो वो हमारा कौन होगा? वो हमारा वैंडरवाल फोर्स होगा। कौन होगा? वैंडर वॉल फोर्स होंगे। ये बात सबको समझ में आ गया? क्लियर है बात सबको? ये बात क्लियर है सबको? चलो, तो जितना भी इस तरह का सॉलिड होगा जो हाइड्रोजन और फोन के साथ हो गया तो उसको हाइड्रोजन बॉन्ड क्रिस्टल में डालेंगे, और उसको छोड़ के कोई भी होगा, जैसे हमने यहाँ पे बोला एच सी एल हो गया, एस ओ टू हो गया, ये जितने भी एग्जाम्पल्स हमारे पास होंगे ये सारे के सारे कहाँ जाएंगे? पोलर सॉलिड के क्राइटेरिया में जाएंगे। ये बात सबको क्लियर हो गया। तो हमारा तीसरा कौन था, इसको अगर गौर करो, तीसरा सॉलिड जो हमारा है वो सॉलिड हमारा हो गया non polar solid, non polar solid. और स्वाभाविक है यहाँ जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होगा, यहाँ जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होगा इसका, ये फोर्स ऑफ अट्रैक्शन इसका कौन होगा? लंदन फोर्स होगा। कौन होगा? लंदन फोर्स, या इसको हम लोग बोलते हैं डिस्पर्सन फोर्स। क्या बोलते हैं? Dispersion force. ये तीनों बॉन्ड कौन से हैं? वीक बॉन्ड्स हैं। कौन से हैं ये? वीक बॉन्ड्स हैं। ये हम लोग बार बार रिपीट कर दे रहे हैं कि ये केमिकल बॉन्डिंग में हम लोग बड़ा डिटेल में पढ़े हुए हैं और पढ़ते हैं हम, ये इलेवेंथ का पार्ट है, लेकिन हम जितना ज़रूरत है उतना हम समझा दे रहे हैं, दिमाग में रखना है। लंदन फोर्स जो है वो नॉन पोलर मॉलिक्यूल्स के बीच में लगेगा, मतलब ये जो फोर्स लगता है ये exist between, exist between non polar molecules. Simple याद रखना है कि ये नॉन पोलर मॉलिक्यूल्स के बीच में लगता है, डिस्पर्सन के कारण से इसका फॉर्मेशन होता है, ठीक है। तो यहां पे हमारे पास क्या हो गया, नॉन पोलर, मतलब पोलराइजेशन नहीं हो। जैसे मान लो ए और बी है, हमने बताया था कि इलेक्ट्रोनेगेटिविटी एक बी का जो है वो ए से ज्यादा है, तो जिसका ज्यादा है वो खींचा, इस पे निगेटिव चार्ज, इस पे पॉजिटिव चार्ज, तो ये जो चार्ज का डेवलपमेंट हुआ इसको बोलते हैं पोलारिटी। और इस पोलारिटी के कारण से जो पोलारिटी का डेवलपमेंट हुआ, जिस मॉलिक्यूल में पोलारिटी आ गया उस मॉलिक्यूल को हम पोलर मॉलिक्यूल बोलते हैं। हम बता दे रहे हैं एक बार क्विकली इसको समझा दे रहे हैं। लेकिन अगर यही इलेक्ट्रोनिगेटिविटी दोनों का, electronegativity of A and electronegativity of B अगर बराबर है तो बराबर होगा तो क्या होगा, कोई किसी को नहीं खींचेगा, और कोई किसी को नहीं खींचेगा तो कोई डेवलपमेंट नहीं होगा, और ये नहीं होगा तो ये हमारा क्या होगा, कोई चार्ज नहीं आया तो ये हमारा पोलैरिटी नो पोलैरिटी, और पोलैरिटी नहीं हुआ जीरो जीरो आ गया, मतलब कोई किसी को नहीं खींचा तो पोलैरिटी नहीं हुआ, मतलब ये सॉलिड हमारा कौन सा हो गया, ये पोल, ये जो हमारा मतलब मॉलिक्यूल है ये नॉन पोलर मॉलिक्यूल है। ये बात सबको समझ में आ गया।
क्लियर है? इलेक्ट्रोनिगेटिविटी जिसका ज्यादा हो, अगर किसी एक का ज्यादा कम हो गया तो खींच देगा, खींच देगा तो पोलर हो गया, मतलब जहां चार्ज का डेवलपमेंट का चांस हो गया वो पोलर हो गया, और बराबर हो गया तो नॉन पोलर हो गया। क्लियर है? चलो अच्छा, एक बात, जब बात इतना हम बता ही दिए हैं तो एक लाइन और तुम लोग को एज ए इंफॉर्मेशन हम बता दे रहे हैं, जो नए स्टूडेंट हैं जो उनके लिए हम लिख दे रहे हैं। ये इलेक्ट्रोनिगेटिविटी का एक स्केल लिख दे रहे हैं, तुम लोग याद रखोगे, पॉलिंग स्केल ऑफ इलेक्ट्रोनिगेटिविटी। ये हर जगह तुमको 11 से लेके लास्ट तक हमेशा तुमको जरूरत पड़ेगा, याद रखेगा ही, कभी तुमको इलेक्ट्रोनिगेटिविटी का झंझट नहीं रहेगा, इतना याद रखेगा ही, ब्रह्मास्त्र है जितना लिख दे रहे हैं, इतने में सारा इलेक्ट्रोनिगेटिविटी का काम तुम्हारा हो जाएगा। हम लिख रहे हैं, याद रखने का तरीका बता देंगे। हाइड्रोजन, लिथियम, हाइड्रोजन हो गया, हम यहाँ लिख देते हैं hydrogen, lithium, sodium, potassium, lithium, sodium, potassium, थोड़ा गैप दे दे रहे हैं कि तुम लोगों को समझ में आए। Lithium, beryllium, boron, carbon, nitrogen, oxygen, fluorine, इधर हो गया सोडियम, मैग्नीशियम, एल्युमिनियम, सिलिकॉन, ये हो गया फास्फोरस, सल्फर और क्लोरीन, और पोटेशियम, और इधर ले लेते हैं ये, और इधर ब्रोमीन ले रहे हैं, पोटेशियम, कैल्शियम और ये। इतना को केवल याद रखना, इतना ही का जरूरत हर जगह तुमको पड़ता है, हम बता दे रहे हैं, याद रखोगे इलेक्ट्रोनिगेटिविटी। देखो जैसे ये बात हमारे पास आई, ये टू हाइड्रोजन, हाइड्रोजन का इलेक्ट्रोनिगेटिविटी 2.1 होता है, कितना होता है? 2 पॉइंट, याद रखेगा जो हम बता दे रहे हैं, बस दिमाग में रखेगा, कभी तुमको दिक्कत नहीं होगा इलेक्ट्रोनिगेटिविटी लेने में। इसका होता है 2.1, ठीक है। लिथियम, लिथियम का इलेक्ट्रोनिगेटिविटी जो होता है 1, ये दो को याद रखेगा, इतना याद रखेगा। हाइड्रोजन का कितना 2.1 और लिथियम का 1, ये ठीक है, क्लियर है। अब सुन, ये कोई रूल नहीं है, ये हम बता रहे हैं तुमको याद रखने के लिए, समराइज कर दे रहे हैं कि तुमको आसानी से याद हो जाए। चल याद क्या रखेगा, यहाँ पे ये, ये 2.1, यहाँ पे 1, अब इसके नीचे बढ़ेगा 0.1 घटते चल जाना है, कितना घटना है, 0.1 घट जाना है, क्या करेगा 0.1 घटेगा, गौर करेगा। चल तो यहाँ घटेगा तो कितना होगा 0.9, एक इसका कितना होगा 0.8। सबको बात समझ में आ गया, तो ये तो याद हो गया। हाइड्रोजन का केवल याद होगा, ये सब बताए हुए हैं हम लोग, है लीना की रब से फरियाद ऊपर से नीचे, तो एलिमेंट तो हमको याद ही है। इसका हाइड्रोजन का 2.1, ये हो गया कितना, लिथियम का 1, तो ये 1, बस एक दो को खाली याद रखना है और सारा का व्यवस्था हम करके दे रहे हैं। इसका 1 है तो इसका कितना होगा, बस 0.1 घट जाना है, तो 1 में से 0.1 घटा दिए तो 0.9, और 0.1 घटा दिए तो 0.8, इसका काम हो गया। चलो अब इधर तुमको समझा रहे हैं, सुनना गौर से। हाई लिथियम का तो 1 हो गया, अब इधर क्या करना है कि इधर 0.5 बढ़ते चल जाना है, कितना बढ़ेगा कितना बढ़ेगा? पॉइंट फाइव बढ़ेगा। क्लियर है बात? चल तो देख क्या होगा, one, one point five, two, two point five, three, three point five, four. बर्दाश्त हो गया बात? बर्दाश्त हो गया कि नहीं सबको? चल ये, ये वो खाली याद रख, यहां से पॉइंट फाइव बढ़ते चल जाना, ठीक है। अब सुन, ये देख, इसमें, इसमें क्या करेगा, इसमें यहां पे आया पॉइंट नाइन, इसमें पॉइंट थ्री बढ़ेगा। कितना बढ़ेगा? पॉइंट थ्री बढ़ेगा। ये कोई रूल नहीं है, ये हम बता रहे हैं, ये याद रखेगा। पॉइंट थ्री, इसमें कितना बढ़ेगा? पॉइंट थ्री बढ़ते जाएगा। सेकेंड लास्ट, सेकेंड लास्ट में पॉइंट फोर बढ़ेगा और लास्ट में पॉइंट फाइव बढ़ जाएगा। बात समझ में आया? समझ में आया बात? क्या करेगा, इसमें सब में पॉइंट थ्री बढ़ते जाएगा, सेकेंड लास्ट ऊपर वाले में पॉइंट फाइव बढ़ते चल गया, काम हो गया। इसमें कितना बढ़ेगा? पॉइंट थ्री बढ़ते जाएगा और लास्ट में, सेकेंड लास्ट में पॉइंट फोर, लास्ट में पॉइंट फाइव। चल देख, इसमें पॉइंट थ्री जोड़, वन पॉइंट नौ तीन बारह, वन पॉइंट टू, ये हो गया one point two, one point five, one point eight, two point one. Clear है यहाँ तक? अब यहां से यहां गए, पॉइंट फोर बढ़ना है सेकेंड लास्ट, तो पॉइंट फोर जोड़ दे, टू पॉइंट फाइव, यहां से यहां जाना है फिर पॉइंट फाइव जोड़ दे, तो कितना हो गया? थ्री हो गया। बात बर्दाश्त हो गया सबको? इसमें बढ़ना है, इसमें बढ़ना है पॉइंट टू, तो ये हो गया कितना? वन। और यहाँ पे इसको याद रखेगा, ये ब्रोमीन है, ब्रोमीन का जो है वो two point nine four nine six के आसपास नाइन फोर होता है। क्लियर है बात? सबको बात समझ में आ गया? तो ये याद रखेगा, इसका फायदा क्या है, क्या होगा सर? चल अभी दिखाते हैं थोड़ा, देख जैसे ये देख एच एफ था, अब उसी चीज को एक्सप्लेन कर देते हैं, क्योंकि बता दिए तुम लोग को कितना मानते हैं हम, देख ले, जबरदस्ती अलग से बता दे रहे हैं, अब कितना माने तुम लोग को। चल हाइड्रोजन और देख ले किसको, फ्लोरीन को। हाइड्रोजन और फ्लोरीन में देख बेटा, हाइड्रोजन का कितना है? 2.1, तो हाइड्रोजन का 2.1। अच्छा फ्लोरीन का देख ले, फ्लोरीन कितना है? 4.0। दोनों में ज्यादा कौन है, किसका इलेक्ट्रोनेगेटिव ज्यादा हो गया? फ्लोरीन का, सामने दिख रहा है, तो ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव किसका हो गया? फ्लोरीन का। तो जिसका ज्यादा होगा वो खींचेगा, तो ये खींचेगा, खींचेगा तो इस पे क्या आएगा चार्ज? निगेटिव, इस पे क्या आएगा? पॉजिटिव। सबको बात समझ में आया? और निगेटिव पॉजिटिव, फिर उसी तरह से यहां भी ये खींचा निगेटिव पॉजिटिव, और यही फोर्स ऑफ अट्रैक्शन इसके बीच में लग गया। अरे बात समझा कि नहीं सब? अब तो चार्ज डेवलपमेंट का बात क्लियर हो गया। तो यहाँ हाइड्रोजन और फोन था तो हाइड्रोजन बॉन्ड, यहीं पे हाइड्रोजन और क्लोरीन दूसरा कोई भी हो गया तो कौन सा फोर्स, कौन सा फोर्स, हाँ कौन सा, डेफिनेटली ये हमारा फोर्स हमारा कौन सा होगा, तो वो था हमारा वैंडरवाल फोर्स, मतलब लंदन, लंदन, लंदन फोर्स कर रहे हैं। वैंडरवाल फोर्स से, फोर्स से हमारा कौन आया, तो वो हमारा आया था पोलर सॉलिड, और लास्ट आ गया कौन था, नॉन पोलर सॉलिड। इसके लिए अब देखो, जैसे अब देखो, अब इस चीज को हम एक्सप्लेन कर दें इसमें, जैसे H two, O two, C L two, N two, helium, हीलियम, नियॉन, जितने भी नॉन पोलर सॉलिड्स हो गए उनमें जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है सी ओ टू, ई टी सी, ये सारे के सारे मॉलिक्यूल्स हैं, इसमें जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन लगेगा वो हमारा कौन सा होगा, लंदन फोर्स, और उसके कारण से जो सॉलिड बनेगा वो हमारा कौन सा होगा, नॉन पोलर सॉलिड। तो देख हाइड्रोजन हाइड्रोजन, ये समझ में आया? तो यहाँ पे कौन है, हाइड्रोजन का कितना टू, तो इसका भी 2.1, इसका भी 2.1, दोनों का सेम है, तो कौन किसको खींचेगा, किसी को नहीं, और नहीं खींचेगा तो क्या होगा, जीरो जीरो। सबको समझ में आया बात? तो जीरो जीरो तो कोई चार्ज नहीं आया, तो नॉन पोलर है, और नॉन पोलर में जो फोर्स लगेगा वो हमारा कौन होगा, लंदन फोर्स होगा। बात सबको समझ में आ गया, क्लियर है बात? तो हमारे Crystalline solid जो हो गए वो चार तरह के हो गए, कौन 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 कौन, ionic solid, covalent solid, molecular solid और metallic solid. Molecular solid weak bond के कारण से तीन तरह का वीक बॉन्ड, तो मॉलिक्यूलर सॉलिड भी तीन तरह का हो गया। तो अब हम आशा करते हैं कि जितने भी सॉलिड्स हमारे पास होंगे, कोई भी सॉलिड अगर हमको दिया हुआ है तो उसमें से कोई भी सॉलिड अगर हो तो हम उसको पहचान सकते हैं कि वो हमारा Crystalline solid कौन सा है। क्लियर है बात सबको? यहाँ तक कोई दिक्कत है? चलो तो इस video को हम लोग यहीं पे फिनिश करते हैं। अगले क्लास में फिर हम लोग अब आगे बढ़ेंगे, Crystalline solid के स्ट्रक्चर के बारे में बात करेंगे, उनके ज्योमेट्रिकल शेप्स के बारे में बात करेंगे और आगे बढ़ेंगे। Thank you.